सल्फर ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर सल्फर डाइयोकसाइड बनाता है क्रिया कलाप एक में आपने देखा होगा कि सल्फर डाइयोकसाइड का जल में विलियन अमली है इसी प्रकार अधिक्तर अधातु ऑक्साइडों की जल ये विलियन अमली होते हैं जैसे CO2 प्लस H2O इस इक्वल टू H2CO3 किन्तु सभी अधातु ऑक्साइड अमली नहीं होते हैं जल हाइड्रोजन का ऑक्साइड है और इसकी प्रकृती उदासीन होती है कुछ प्रमुख और धातु में सम मेजर नौन मैटल्स हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन इन नामों पर ध्यान दीजिए क्या आपको इन में कोई समानता दिखाई देती है इन सभी नामों के अंत में जन आता है वास्तों में जन ग्रीक भाषा के जेनेस से लिया गया है जिसका अर्थ है बनाने वाला जैसे हाइड्रोजन दो शब्दों से मिलकर बना है हाइड्रो जिसका अर्थ है पानी तथा जेनेस अर्थाद बनाने वाला इस प्रकार हाइड्रोजन का अर्थ है जल बनाने वाला। जब ऑक्सीजन की खोज हुई तो यह माना जाता था कि इस से अमल ऑक्सी बनते हैं और इस आधार पर ही इस तत्व को ऑक्सीजन नाम दिया गया। प्रिथवी की लगभग 70% सतह पर जल है तथा जल हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का योगिक है। हमारे आसपास की वायू में लगभग 78% नाइट्रोजन तथा 21% ऑक्सीजन है। इसलिए इन तीनों तत्वों को वायू और जल के तत्व भी कहा जाता है। कार्बन के साथ मिलकर ये तीनों तत्व अनेक ऐसे योगिक बनाते हैं जो जीवन का आधार हैं और अत्यंत महत्व पूर्ण हैं जैसे प्रोटीन।